हेलो दोस्तों, तो फाइनली आज से स्टार्ट करें हम अपने B Pharmacy 8th semester को। तो सबसे पहले मैं आकाश कुमार स्वागत करता हूं आप सभी के अपने चैनल Carewell pharma में, और साथ में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है B Pharmacy 8th semester में। तो अब फाइनली आप जो है लास्ट स्टेज पर आ चुके हो और ये आपका लास्ट सेम है। इसके बाद आप लोगों की B Pharmacy कंप्लीट हो जाएगी और आप अपने अपने काम पर जाएंगे। कोई जॉब वगैरह करेगा, कोई एम फार्मा करेंगे, आगे की पढ़ाई करेंगे, जी पैट वगैरह करेंगे और शायद बहुत लोग Carewell pharma को भूल जाएंगे। और क्या भाई, काम तो हो ही जाएगा, सेमेस्टर सारे हो ही गए, अब क्या याद करना। देखते कितने लोगों को हम याद रहते हैं। बाकी अगर किसी के किसी सब्जेक्ट में सप्ली है तो ऊपर वाले से दुआ करता हूँ आप सभी बहुत जल्दी सब क्लियर हो और आप लोग आगे बढ़ें और अपना कैरियर वगैरह अच्छे से बनाएं। बाकी मैं भी ट्राई करूँगा, मेरी तरफ से अगर कोई भी आप लोगों के करियर में हेल्प हो सकेगी तो मैं बिल्कुल ट्राई करूँगा। तो अब हम अपना पहला सब्जेक्ट यहाँ पे स्टार्ट कर रहे हैं, उसका नाम रहेगा हमारा biostatistics and research methodology. तो इससे पहले हम अपनी एक इंट्रोडक्शन वीडियो बना चुके हैं 8th sem की, जिसमें हमने सब्जेक्ट कौन से चूज करने क्या है वो सारी बातें की हैं। आपने नहीं देखे हो जाके आप चेकआउट कर सकते हो। अब अगर बात करें सब्जेक्ट के बारे में तो देखो ऐसा नहीं बोलेंगे कि सिंपल है, थोड़ा सा टफ तो है। रीज़न इसका सिंपल है कि हम एक तरह से अगर बोले ना इस सब्जेक्ट को तो हम बोल सकते हैं कि हमारी ज़िंदगी में फिर से मैथ लौट कर आ चुकी है। यानी कि सिंपल बोलें तो फार्मेसी के अंदर ये हमारा एक मैथ वाला पूरा सब्जेक्ट हम बोल सकते हैं। और सिंपली आप लोग जानते हैं कि जो हमारा मैथ होता है उसको हम लोग याद नहीं करते, रट्टा नहीं लगाते, उसको हम क्या करते हैं, समझते हैं। तो अगर मैं आपको इस सब्जेक्ट के लिए बोलूँ तो सिंपल रहेगा कि आपको फोकस करना है इस सब्जेक्ट के लिए वीडियोस पर रेदर देन नोट्स, यानी कि आपको नोट्स से ज़्यादा इस पूरे सब्जेक्ट में वीडियोस पर ज़्यादा फोकस करना है, क्योंकि आपको ये समझना है। अगर आप इसके जो हमारे आगे कंसेप्ट आने वाले हैं वो आप अगर आप समझ जाते हो ना, आप आराम से सॉल्व करके आ सकते हो, क्योंकि इसमें न्यूमेरिकल बहुत ज़्यादा आएंगे, आपको चीज़ें सॉल्व करनी पड़ेंगी, आपको चार्ट, फ्लो चार्ट, टेबल, ये सारी चीज़ें बना के आनी पड़ेंगी। तो उसके लिए आपको समझना बहुत ज़रूरी है। समझ के आपके दिमाग में जाएंगे, आप अच्छे से ये चीज़ें करके आ जाओगे। तो यही सिंपल है कि इसमें एक तरह से हम मैथ वाला सीन बोल सकते हैं। अब कैसे क्या है उसको हम थोड़ा समझते हैं। पहले समझते हैं कि सिलेबस हमारा क्या क्या है। तो यहाँ पर अगर हम यूनिट फर्स्ट के बारे में बात करें तो एक इंट्रोडक्शन वाला पार्ट रहेगा जिसको हम आज की इस वीडियो में Cover कर रहे हैं। देन हमारा मीजर्स ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी है, मीजर्स ऑफ डिस्पर्जन हो गए, कोरिलेशन हो गए, जिसके अंदर सब पार्ट्स भी है। तो आज हम बेसिकली सिंपल जानेंगे कि ये biostatistics and research methodology में हमको पढ़ना क्या है, क्या क्या चीज़ें होंगी, और साथ में इसमें मतलब जो स्टैटिस्टिक्स एंड बायोस्टैटिस्टिक्स ये दोनों पार्ट है ना, इसको हम Cover करेंगे। अब जो हमारा फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन है इसको हम नेक्स्ट वीडियो में Cover करेंगे। रीजन क्या है कि ये हमारे एक तरह से हो जाएंगे थ्योरिकल पार्ट, यानी कि इसमें आपको बस कहानी समझनी है और शॉर्ट में मतलब आप इंट्रो समझ जाओगे कि इस पूरे सब्जेक्ट में एक्चुअल में हमारा होने क्या वाला है। देन यहाँ से हमारा न्यूमेरिकल वाला पार्ट स्टार्ट हो जाएगा, थोड़ा सा लिखित और प्रैक्टिकल वगैरह, तो उसको हम नेक्स्ट वीडियो से अच्छे से ट्राई करेंगे समझने के लिए। तो अब हमारे यहाँ पहला टर्म आता है introduction to biostatistics. तो बायोस्टैटिस्टिक्स से पहले हमको एक टर्म समझना है, इसका नाम क्या है, स्टैटिस्टिक्स। अगर ये हम समझ जाएंगे देन बायोस्टैटिस्टिक्स हम ऑलरेडी समझ जाएंगे। अब स्टैटिस्टिक्स में अगर मैं आपको एक सिंपल सा छोटा सा एग्जांपल समझाऊं तो आप बहुत अच्छे से इसको समझ सकते हो। अब लेट करो, आप लोगों ने ना बहुत बार सुना होगा, जैसे आपके गली मोहल्ले में आपकी बात होती रहती है कि भाई आजकल कोरोना बहुत ज़्यादा फैला है, ये आपने तब सुना था। फिर आपने बहुत जगह ये सुना होगा कि भाई डेंगू बहुत चल रहा है आजकल, वायरल फीवर बहुत चल रहा है, सर्दी जुकाम बहुत चल रहे हैं। जैसे आप और उस टाइम पर आप ये भी नोटिस करोगे, आप किसी से भी बात करो अपने दोस्त मोहल्ले में, क्या बोलेगा, हाँ भाई बीमार है यार, बुखार आ रहा है। वो कह रहे यार बुखार बहुत चल रहा है, आप बच के रहो। कहीं भी देखो भाई टाइफाइड चल रहा है या विडाल टेस्ट चल रहा है या मलेरिया चल रहा है, कोई भी मतलब आपको इस तरह से क्या है सुनने को मिल जाता है।
तो अब ये आपको सुनने को कैसे मिल रहा है? तो इसके पीछे कहीं ना कहीं हमारी यूज़ होती है इसी कहानी जिसका नाम क्या हमारा स्टैटिस्टिक्स है। अब कैसे होती है वो हम थोड़ा सा आगे समझेंगे, बस थोड़ा सा क्यूरियोसिटी समझा के रखो अपना। तो अगर हम इसकी सिंपली डेफिनेशन देखें तो हम स्टैटिस्टिक्स को क्या बोलेंगे कि it is defined as the it is the collection, presentation, analysis and interpretation of numerical data. अब क्या होते हैं उसको मैं एग्जांपल के साथ आपको चार ये समझाऊंगा, बस अभी इतना कहूंगा आप थोड़ा सा पेशेंस बना के और सुनते जाओ जब तक ये वीडियो हमारी एंड होगी आपको ये दोनों टर्म एकदम क्रिस्टल क्लियर हो चुके होंगे। तो थोड़ा सा अगर हम इसमें डीप जाएं तो हमारा जो मेन वर्ड क्या है वो हमारा क्या स्टैटिस्टिक्स है। तो अगर इस वर्ड को हम देखें तो ये हमारा ड्राइव हुआ एक वर्ड जिसका नाम क्या होता है स्टेटस। अब स्टेटस वर्ड को आप अच्छे से जानते हो, आप लोगों ने सुना होगा भाई इसका स्टेटस क्या है, मतलब उसके बारे में क्या चीज़ है। जैसे आपको पता करना हो कि आकाश सर का स्टेटस क्या है, मतलब ये पहले क्या करते हैं, कौन है, नाम क्या है, क्या क्या कर रखा है, ये बहुत सी बातें आपको जाननी होंगी। तो उसी तरह स्टेटस वर्ड हमारा कहीं भी आता है, इसका मतलब होता है कि इन्फॉर्मेशन अबाउट एनीवन, यानी कि यहाँ पर स्टेटस वर्ड हमारा रिलेट करता है कि किसी की इन्फॉर्मेशन से, और इन्फॉर्मेशन को हम क्या बोलते हैं, एक तरह से डाटा बोलते हैं। अब डाटा के अंदर क्या आ जाएगा, हु, कौन है भाई, कहाँ से है, क्यों है भाई, क्या करता है, कैसे करता है। तो ये सारी की सारी जो हमारी इन्फॉर्मेशन आ जाती है वही सारी चीज़ें हमारी किसके अंदर आती हैं, स्टैटिस्टिक्स के अंदर आती हैं। और then उन्हीं सब इन्फॉर्मेशन को हम अरेंज कर देते हैं उस डाटा को, और उसी के उस पर हम उसके पर्सन के बारे में पता लगाते हैं। नहीं समझ रहे, चलो कोई बात नहीं, अब एक शॉर्ट सा एग्जाम्पल समझते हैं, बहुत अच्छे से आपको सारा क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा। तो लेट करो सिंपली कि मान लो आप कॉलेज में पढ़ रहे हो, सेवन सेमेस्टर में आप हो, एट्थ में तो अभी आए हो ना, तो मान लो सेवन सेमेस्टर में आपका सेशनल हुआ, फर्स्ट सेकंड जो भी सेशनल हुआ, तो उसमें मान लो हमने यहाँ से गिनती के छः सात बच्चे ले लिए। तो उसमें अगर मैं आपको बताऊँ, मान लो आयुष था हमारा एक, जिसके एनालिसिस में नाइन्टी मार्क्स आए हैं, एन डी टी एस में फिफ्टी आए हैं, इंडस्ट्रियल Pharmacy में नाइन्टी आए हैं, पी पी में सिक्सटी आए हैं, यानी कि Pharmacy प्रैक्टिस में सिक्सटी आए हैं। फिर यहाँ पे अमन आ गए, इसी तरह साजल, इसी तरह रोहित है, तो सबके कुछ इस तरह से हमारे यहाँ पे मार्क्स आए हैं और उनको हमने इस तरह से यहाँ पे लिख रखा है। तो अब मैं आपसे अगर यहाँ पे सिंपल पूछूँ कि मान लो रोहित के इस नंबर में कितने मार्क्स आए हैं, तो क्या आप इजीली बता पाओगे? अगर मैं आपसे बोलूँ कि भाई इसमें कितने बच्चे फेल हुए हैं, कौन कौन से सब्जेक्ट में फेल हुए हैं, तो क्या आप इस तरह के बल्क डाटा में ईजिली बता सकते हो कि कौन फेल हुआ, क्या कैसे आया है? तो इसी को सिंपली बनाने के लिए हम क्या करते हैं, एक पूरा सा पूरा चार्ट या फिर टेबल प्रिपेयर कर लेते हैं कुछ इस तरह से। अब यहाँ पर आपको दिख जाएगा कि टोटल हमारे सात बच्चे हैं, एक से सात तक, इनके नाम इस तरह हैं, आयुष, अमन, साजल, रोहित, मुस्कान, तानवी, तरुण, और इनके मार्क्स कुछ इस तरह हैं कि भाई एनालिसिस में इसमें से सौ में से इतने आए हैं, एन डी टी एस में इतने आए हैं, I P में इतने आए हैं और Pharmacy प्रैक्टिस में इतने आए हैं और टोटल मार्क्स इसमें से इतने आए हैं। तो यहाँ पर हमने क्या किया कि एक हमारा ये था रॉ डाटा। रॉ डाटा मतलब ये हमारे ओरिजिनल फॉर्म में था कि हमने लोगों से इसी तरह पूछ पूछ के भाई आयुष तेरे एनालिसिस में कितने मार्क्स हैं, एन डी टी एस में कितने मार्क्स हैं, इस तरह करते करते हमने एक रॉ डाटा यहाँ पे कलेक्ट कर लिया और then हमने इसको क्या किया, कलेक्ट करके कुछ इस तरह से प्रेजेंट किया, यानी कि हमने एक अच्छी तरह से इसमें पूरी की पूरी टेबल इस तरह से फॉर्म कर दी और यहाँ पे आपको सारा दिख रहा होगा। और जो आपके एग्जामिनेशन, जो आपके कॉलेज वगैरह उसमें भी कुछ इसी तरह से आपको डाटा सारा का सारा देखने को मिलता है, सिंपल सी बात है। तो यहाँ पर आपने क्या किया, पूरा का पूरा डाटा प्रेजेंट कर लिया। तो अब आपको क्या है, अब यहाँ पर अगर आपसे कोई भी इजीली पूछता है कि भाई कौन किस नंबर में मतलब टॉप किया किसने, तो सबके आपने टोटल देख रखे हैं। अब सिंपल आप यहाँ देखोगे सबसे ज़्यादा नंबर कितने हैं, तीन सौ पंद्रह, किसके यहाँ पर मुस्कान के। तो हम इजीली बोल सकते हैं कि भाई फर्स्ट पोजीशन पे कौन है, मुस्कान है, जिसके तीन सौ पंद्रह मार्क्स हैं। अब यहाँ पर जो हमारा ये रॉ डाटा था, क्या इसमें से आप टॉपर बता सकते थे, क्योंकि आपने सबका टोटल तो किया ही नहीं था।
तो यहाँ पे हमारी क्या हुई कि हमने एक इस तरह का प्रेजेंट किया, हमने पूरे डाटा को कुछ इस तरह टेबल फॉर्म में कर दिया कि हमने यहाँ से ईजिली देखकर बता दिया कि जो हमारी मुस्कान है उसने वही यहाँ पे फर्स्ट रैंक लेके आई है। सेकंड पोजीशन पे हमारे रोहित और तन्वी जिनके हमारे 305 और 305 नंबर आए हैं। तो इस तरह हमने क्या किया कि एक पूरा का पूरा हमारा रॉ डाटा था उसको हमने कलेक्ट किया। यहाँ पे रॉ डाटा हमने क्या किया, कलेक्ट कर दिया। और कलेक्ट करने के बाद हमने यहाँ पर प्रेजेंट कर दिया एक अच्छे तरह से, जिससे हमको यहाँ ईजिली सबके बारे में दिखाई दे रहा है कि भाई किस बच्चे के कितने मार्क्स आए हैं। और थर्ड नंबर पर हमारी जो मैंने आपको चीज़ बताई वो हमारी क्या आती है, एनालिसिस आती है कि अब हम यहाँ पर एनालाइज करने की भाई कौन बच्चा फेल है, कौन बच्चा पास है, क्या कैसे है। तो यहाँ पर अगर हम बता सकते हैं कि भाई मुस्कान हमारी टॉपर है जिसके तीन सौ पंद्रह नंबर है। बाकी अगर देखें तो आयुष के भाई नाइन्टी मार्क्स एनालिसिस में, फिफ्टी एनडीडीएस में। और अगर देखा जाए फेल कौन कौन हुआ है तो हम यहाँ सिंपल बोल सकते हैं कि अमन हमारा फेल हुआ है Pharmacy प्रैक्टिस में जिसमें सिर्फ चालीस मार्क्स है, क्योंकि भाई Pharmacy में पचास नंबर मिनिमम लाने पास करने के लिए। यहाँ पर तरुण को देखा जाए तो उसके थर्टी फाइव मार्क्स किसमें, एनडीडीएस में, तो वो हमारा एनडीडीएस में क्या हुआ है, फेल हुआ है। तो इस तरह हमने क्या किया कि एक हमने रॉ डाटा लिया, उस रॉ डाटा को हमने कुछ इस तरह प्रेजेंट किया पूरा का पूरा अच्छे से, और उसके बाद हम इसको एनालाइज कर रहे हैं। एनालाइज करके मतलब हम पता लगा रहे हैं कि भाई यहाँ पर हमारा जो तरुण है वो इसमें फेल है, और यहाँ पे अमन हमारा इसमें पीपी में फेल है, और हमारे दो बच्चे फेल हैं, दो सब्जेक्ट में फेल है, और टॉप हमारा किसने किया, मुस्कान ने किया है, सेकंड पे हमारा यह है। तो हम एक तरह से एनालाइज कर रहे हैं पूरे के पूरे, और ये ईजिली एनालाइज क्यों हो पा रहा है, हमारे इस चार्ट यानी कि इस टेबल की वजह से कि हमको ईजिली सब दिख रहा है कि किस बच्चे के कितने मार्क्स आए हुए हैं। और फोर्थ पोजीशन पे हमारे यहाँ पर आता है इंटरप्रिटेशन। तो इसका मतलब होता है किसी चीज़ की व्याख्या यानी कि एक्सप्लेन करना, या हम बोल सकते हैं कंक्लूजन निकालना। तो अब अगर हम इस पूरे को हमने एनालाइज किया, हमने सबका रिजल्ट देखा, सबके बारे में पता लगा, तो हमको ये पता लगा कि जो तरुण बच्चा है वो हमारा एनडीडीएस में कमजोर है। बेटा थोड़ा सा पढ़ाई पर ध्यान लगाया करो। जो अमन बच्चा है वो हमारा क्या है, चालीस मार्क्स में, यानी कि हमारा क्या है Pharmacy प्रैक्टिस में क्या हो रहा है, फेल हो रहा है। लेकिन यहाँ पर अगर हम इसका दूसरा साइड देखें तो अमन के सौ नंबर आए एनालिसिस, मतलब ये एनालिसिस में काफ़ी ज़्यादा होशियार है। तो इस तरह हमने क्या किया, अपने पहले डाटा को रॉ मटेरियल को यहाँ पे हमने कलेक्ट किया, ये हमारा सिंपल हो गया। Then हमने इसको यहाँ पर प्रेजेंट किया अच्छे से, then हमने यहाँ पर एनालाइज किया, हमने सबके बारे में पता किया, और उसके बाद हमने यहाँ पर इसको क्या है पूरा एक्सप्लेन किया, यानी कि कंक्लूजन ये निकला कि अमन हमारा एनालिसिस में टॉपर है लेकिन Pharmacy प्रैक्टिस में कमजोर है, टॉपर हमारी मुस्कान है, और दो सेकंड पोजीशन पर हमारे दो बच्चे हैं, और तरुण हमारा इसमें एनडीडीएस में फेल है, इसको एनडीडीएस में ध्यान देने की ज़रूरत है, एनडीडीएस में आयुष के भी पचास ही आए, मतलब लटक गया है ये। तो इस तरह हम सबका डाटा एनालाइज करके ये मतलब कंक्लूजन निकाल रहे हैं कि कौन बच्चा कितना होशियार है, कौन बच्चा किसमें डाउन है, किस बच्चे ने टॉप किया है, किसने क्या किया, और उसी के अकॉर्डिंग हम उनको ट्रीट करेंगे कि नेक्स्ट टाइम हम तरुण को एनडीडीएस के बारे में थोड़ा पढ़ा देंगे, अमन को हम पीपी के बारे में थोड़ा पढ़ा देंगे, और वो नेक्स्ट टाइम फेल ना हो। तो और साथ में यहाँ पर हम इनका क्या करेंगे, सप्ली वाले यानी कि थर्ड सेक्शनल वगैरह जो मतलब एक्स्ट्रा इनको किया जाएगा वो किया जाएगा। तो इस तरह हमने पूरे के पूरे काम किया। तो ये जो पूरा फंडा था, ये पूरा मेथड था, ये पूरी जो प्रोसेस थी, यही हमारी एक्चुअल में स्टैटिस्टिक्स कहलाती है कि हम यहाँ पर क्या करें, कोई भी चीज़ को एक तरह से सिंप्लीफाई कर रहे हैं। कैसे कर रहे हैं, हम उस इन्फॉर्मेशन को कलेक्ट करते हैं, then उस इन्फॉर्मेशन को प्रेजेंट करते हैं, then उस इन्फॉर्मेशन को हम एनालाइज करते हैं, और लास्ट में हम उस इन्फॉर्मेशन से इंटरप्रिटेशन यानी कि एक्सप्लेन करते हैं, यानी कि कंक्लूजन निकालते हैं क्या कैसी चीज़ें निकल के आ रही हैं। तो ये पूरा का पूरा जो हमारा फंडा या मेथड है वही हमारा स्टैटिस्टिक्स कहलाता है। और यही मैंने आपको बताया कि स्टेटस का मतलब होता है स्टेटस, यानी कि उसके बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन। तो यहीं पे सिंपल है कि अगर हम आयुष का स्टेटस देखें, स्टेटस देखें तो आयुष के एनालिस्ट में नब्बे हैं, एनडीएस में पचास है, आईपी में पचास है, पीपी में साठ है और टोटल उसके दो सौ नंबर है। तो उसके बारे में हम कुछ, ये जरूरी नहीं है कि उसका नाम और हम मतलब एज वगैरह ही पता कर रहे हैं, किसी भी तरह का वो डाटा हो सकता है। तो यहाँ पर हमने उसके मार्क्स के अकॉर्डिंग वो पूरा का पूरा डाटा निकाला है, तो इसके अकॉर्डिंग हम आयुष का यहाँ पे क्या निकाला, स्टेटस मार्क्स के अकॉर्डिंग निकाल रहे हैं। तो ये हमारा पूरा स्टेटिस्टिक्स का सिंपल था यहाँ पे फंडा होता है। तो इसी के बेस पर हम सिंपली डिफाइन कर सकते हैं कि it is defined as it is the collection, presentation, analysis and interpretation of numerical data, यानी कि एक हमारा पूरा नंबर का डाटा है जिसके तहत हम उसको पहले कलेक्ट कर रहे हैं, फिर प्रेजेंट कर रहे हैं, फिर एनालाइज कर रहे हैं और इंटरप्रिट यानी कि कंक्लूजन निकाल रहे हैं उसके बारे में। तो ये हमारा पूरा स्टेटिस्टिक्स हो गया। ये हमारा लैटिन वर्ड से ड्राइव हुआ जिसका नाम था स्टेटस, और स्टेटस का मतलब होता है उसके बारे में थोड़ी बहुत इन्फॉर्मेशन। अब इसमें एग्जाम्पल कुछ हमारे और उसमें ऐसे वेट ऑफ पर्सन, किसी भी पर्सन का वेट कितना है, किसी पर्सन की हाइट कितनी है, किसी पर्सन के नंबर कितने आए, मतलब ऐसे हज़ारों एग्जाम्पल आप यहाँ बना बना कर लिख सकते हो इसी स्टेटिस्टिक्स के बारे में। अब स्टैटिस्टिक्स का हमारा फॉर्म होता है वो हमारा होता है रॉ डाटा से। जो मैंने आपको बताया हमारा रॉ डाटा कौन सा था, ये था कि हमने यहाँ स्टूडेंट की नोटबुक चेक कर करके ये डाटा निकाला कि किस बच्चे के किसमें कितने मार्क्स हैं, then हमने उसको जो है यहाँ पर अच्छे से प्रेजेंट किया है। तो ये हमारा रॉ डाटा से निकल के आता है। अब रॉ डाटा हमारा कैसे मिल सकता है, हमें कोई एक्सपेरिमेंट किया उससे, हमने कोई सर्वे किया या हमारे जो रिकॉर्ड थे उससे, यानी कि तरह तरह से हमको रॉ डाटा मिल सकता है। तो रॉ डाटा को अगर हम बोले तो ये डाटा वो है जो हम ओरिजिनल फॉर्म में कलेक्ट करते हैं, यानी कि एक्चुअल में हमने ये डाटा लिया, उसके बाद हमने इसको समराइज फॉर्म में इस तरह से पूरा का पूरा प्रिपेयर किया है। तो यही हमारा पूरा का पूरा क्या होता है, स्टैटिस्टिक्स होता है। अब इसी को थोड़ा फ्लो चार्ट फॉर्म में लिख दिया कि according to Krestin and Corden collection of data सबसे पहले है, रॉ मटेरियल से किया, कलेक्ट किया हमने, उसके बाद हमने इसको प्रेजेंट किया, फिर एनालाइज ऑफ डाटा किया, फिर इंटरप्रिटेशन किया। तो ये हमारे कंपोनेंट हो गए स्टैटिस्टिक्स के, सिंपल सी बात है। अब ये हमारा दो पार्ट में हम इसको डिफाइन कर सकते हैं, यानी कि टाइप्स में बांट सकते हैं। पहला हमारे इसमें आता है डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स और सेकंड हमारा आता है इनफेरेंशियल स्टैटिस्टिक्स। तो डिस्क्रिप्टिव क्या है कि हमने यहाँ पर जो भी अपना डाटा कलेक्ट किया उसको हम डिस्क्राइब करते हैं समराइज फॉर्म में, यानी कि सिंपल जो मैं आपको बताऊँ कि हमने जो अभी डाटा रॉ मटेरियल पूरा का पूरा लिया था ये वाला, इस पूरे रॉ मटेरियल को हमने क्या किया, इस तरह से समराइज फॉर्म में कलेक्ट कर दिया जिससे हम इसको ईजिली समझ सकते हैं। तो ये हमारा जो इस तरह समराइज है इसको हम बोलते हैं डिस्क्रिप्टिव स्टैटिस्टिक्स। और सेकंड हमारे इसमें आता है इन्फेरेंशियल स्टैटिस्टिक्स। तो इसमें क्या है कि जो हमारा ये डिस्क्रिप्टिव यानी कि जो हमने ये पूरा प्रिपेयर किया इसी को समझना, इसी को इंटरप्रिटेशन करना, इसी को कंक्लूजन निकालना, यही हमारा कहलाता है इन्फेरेंशियल स्टैटिस्टिक्स, सिंपल कहलाता है। बाकी यही हमारा यहाँ पर जो डिस्क्रिप्टिव से हम मीन मीडियन मोड ये आपको यहाँ दिख जाएंगे, ये सब हम थोड़ा सा आगे पढ़ेंगे क्या कहते हैं। और इंटरफेस हम हाइपोथेसिस टेस्टिंग करते हैं, यानी कि हम इसी के अनुमान पर पता लगा रहे हैं कौन बच्चा हमारा होशियार है, भाई टॉपर है, कौन बच्चा हमारा फेलियर है। तो यही सारी बातें हो गई। अब ये आप स्टैटिस्टिक्स को समझ गए। बाकी अगर एग्जाम के बारे में बात करें तो ये हमारा दो नंबर में डेफिनेशन वगैरह भला है, वरना ये केवल आपको समझाने के लिए, जिससे आपको जो आगे आने वाले टॉपिक है वो आपको अच्छे से समझ आ सकें। बाकी एग्जाम में इसका इतना बड़ा रोल नहीं होता है। बाकी अब हमारे यहाँ पर इंपॉर्टेंट टर्म आता है, वो हमारा क्या आता है, Biostatistics.
तो इसको अगर हम सिंपल बोलें तो बोल सकते हैं कि जो हम अभी स्टैटिस्टिक्स कर रहे थे, यानी कि हम इस तरह जो पूरी प्रेजेंटेशन ये सारे काम कर रहे हैं, अगर ये हम अपने बायोलॉजिकल फील्ड में या मेडिकल फील्ड में करते हैं तो ये हमारी Biostatistics कहलाती है। यानी कि सिंपल डिफाइन करें तो when statistics और टूल्स ऑफ स्टैटिस्टिक्स, यानी जो हमारे स्टैटिस्टिक्स है उसके जो टूल्स या थ्योरीज हैं उनको अगर हम अप्लाई करते हैं अपने मेडिकल फील्ड में, मेडिकल साइंस के फील्ड में या बायोलॉजिकल साइंस के फील्ड में, तो ये हमारा Biostatistics कहलाता है, क्योंकि पहला वर्ड हमारा बायो है जिसका मतलब होता है मेडिकल फील्ड या फिर बायोलॉजिकल फील्ड। तो बस हमको क्या करना है, जो हमारी स्टैटिस्टिक्स है, जो हमने पहले अपने टूल्स है, जो भी हमारी थ्योरीज है, उन सबको अगर हम इस बायोलॉजिकल फील्ड में अप्लाई करते हैं तो वो हमारा सिंपल हो जाता है Biostatistics. बहुत ही सिंपल डेफिनेशन है। अब ये हमारा ह्यूमन बायोलॉजी को, मेडिसिन को, पब्लिक हेल्थ, इन सबको इंक्लूड करता है। अब जैसे इसको समझने के लिए एग्जांपल मैं आपको समझाता हूँ। मान लो यहाँ हमारा हॉस्पिटल है, केयरवेल हॉस्पिटल है। अब ये हमारा पूरा चंडीगढ़ में प्रेजेंट है, मान लो चंडीगढ़ में है, तो इसके आस पड़ोस के जो एरिया मोस्टली वो हमारे कौन आते हैं, चंडीगढ़ के ही लोग आते हैं। अब मान लो कि यहाँ हॉस्पिटल में भाई रिकॉर्ड भी रखा जाता है, अगर कोई भी बंदा आएगा हम तुरंत नोट करेंगे इसका नाम ये है और ये ये बीमारी है और ये ये टेस्ट कराने आया है। तो सिंपल मान लो हम यहाँ पर पूरा करें तो यहाँ से हमको क्या क्या इन्फॉर्मेशन मिलेगी। पहले नंबर पे हमको पता लगेगा नंबर ऑफ पेशेंट, और दूसरे नंबर पे हमको पता लगेगा नंबर ऑफ डिसीज, यानी कि कौन सी डिसीज के लिए ज़्यादा पेशेंट आ रहे हैं। अब मान लो भाई हमारे पास दिन में क्या आ रहे हैं, केयरवेल हॉस्पिटल में डेली हमारे लगभग पचास से सौ लोग आ रहे हैं जो सिर्फ डेंगू पॉजिटिव निकल रहे हैं। तो अब इस बेस पर हम यहाँ पर क्या कंक्लूजन निकाल सकते हैं, पहले तो हम पूरी इस तरह से लिस्ट तैयार कर लेंगे कि भाई कौन कौन बंदा है और कौन कौन क्या क्या बीमारी से आया है, किस किस को मलेरिया है, किसको डेंगू है, क्या कैसा है। तो इस बेस पर हम क्या अनुमान लगा सकते हैं कि मान लो अगर डेली हमारे पास पचास से सौ लोग डेंगू वाले आ रहे हैं तो हम ये मतलब श्योर कर सकते हैं, वहाँ की गवर्नमेंट को ये अवेयर करा सकते हैं कि भाई चंडीगढ़ का जो एरिया है ये वाले आस पड़ोस के लोग आते हैं, वहाँ पर हम आपने देखा होगा कि लोग ये भी पूछते हैं डॉक्टर वगैरह कि भाई कहाँ से बिलोंग करते हो। तो इस बेस पर हम पता लगा था कि चंडीगढ़ के एरिया के आस पड़ोस में डेंगू बहुत ज़्यादा स्प्रेड हो रहा है, बहुत ज़्यादा फैल रहा है, और इसी चक्कर में हम वहाँ के लोगों को अवेयर करा सकते हैं कि भाई डेंगू से बचकर रहो, लोगों से सावधान रहो थोड़ा सा और साफ सफाई रखो, क्योंकि भाई डेंगू बहुत ज़्यादा फैल रहा है, और अपने आप को हाइड्रेटेड रखो, और अगर किसी की प्लेटलेट डाउन होती है तो तुरंत वो क्या करे, डेंगू का टेस्ट कराए और प्रॉपर इलाज ले। तो हमने क्या किया यहाँ पर कि हमने बायोस्टैटिक की मदद से यहाँ की केयरवेल हॉस्पिटल जो है उसकी पूरी इन्फॉर्मेशन निकाली, उसका इस तरह से चार्ट तैयार किया और उस बेस पर हमने एनालाइज किया कि भाई कौन लोगों को किसको डेंगू है, किसको मलेरिया, क्या क्या है, और उसके बाद हमने इंटरप्रिटेशन यानी कि अपना कंक्लूजन निकाला कि जो चंडीगढ़ का एरिया वहाँ पर डेंगू बहुत ज़्यादा फैल रहा है। और उसके बाद हमने क्या निर्णय लिया अपने कि भाई वहाँ के लोगों को हमने अवेयर कराया कि आप लोग थोड़ा सा सतर्क रहें, वहाँ के लोगों से जो भी मतलब साफ सफाई रखें अपने, अगर डेंगू थोड़ा सा मतलब वो हो रहा है आपके पास में मतलब फैल रहा है, थोड़ा सा बच कर रहे हैं लोगों से। और उसके अलावा देखा जाए तो हाइड्रेटेड रखें अपने आप को, और अगर आपको कोई भी डाउट लग रहा है तुरंत टेस्ट कराएं, अपना इलाज कराएं। तो ये सब कंक्लूजन हमने कहाँ से निकाला, अपने Biostatistics की मदद से निकाला कि हम इसी के बेस पर अपनी सारी इन्फॉर्मेशन निकालती हैं। अब इसके कुछ और एग्जाम्पल अगर आप देखोगे तो जैसे जनगणना वाले आते हैं, जनगणना वाले आपने देखा होगा भाई गाँव गाँव में जाके पता लगाते हैं कि भाई आपका नाम क्या है, आपकी शादी हो चुकी है कि नहीं हो चुकी, आपके कितने बच्चे हैं, क्या कैसे है। तो उस बेस पर पूरा का पूरा जो हमारा पॉपुलेशन का चार्ट है वो तैयार किया जाता है कि भाई हमारा देश सबसे ज़्यादा पॉपुलेटेड कंट्री है और इतने इसमें एडल्ट हैं, इतने इसमें बच्चे हैं, इतने इसमें बुजुर्ग लोग हैं, इतने बड़े लोग हैं। तो ये सब हमने कहाँ से किया, ये अपने हम Biostatistics की मदद से ही कर रहे हैं। यानी कि अगर देखा जाए यानी कि अनजाने में या फिर जानबूझ के आज तक हमारे पूरे आस पड़ोस में जो है बायोस्टैटिक का हमारे पास यूज़ हो रहा था, जो हम समझ ही नहीं पा रहे थे। तो बस उसी के बारे में हमको यहाँ पढ़ना है कि इसको हम कैसे करते हैं, इसको हम कैसे यूज़ करेंगे, यही सारी बातें इस पूरे सब्जेक्ट में आपको पढ़नी पड़ेंगी। और जैसे अगर आपको एक और एग्जांपल ऐसे समझने के लिए चाहिए तो जैसे कोरोना वायरस आया था तो उस टाइम पर आप लोग वो चार्ट देखते होगे वर्ल्ड हेल्थ उसमें, तो उसमें देखते होगे इंडिया में कितने मतलब पेशेंट हैं, कितने वैक्सीनेट हो चुके हैं, कितने मतलब बीमार हो चुके हैं, कितने डेथ कर चुके हैं, कितने ठीक हो चुके हैं। तो ये जो पूरा डाटा बन रहा था हमारा उस टाइम, वो भी हमारा पूरा का पूरा बायोस्टैटिक पे बन रहा था, जिसमें हम क्या कर रहे थे, एक एक इन्फॉर्मेशन हॉस्पिटल से आ रही थी, लोग को सर्वे कर रहे थे जाके, हर कुछ पता करके रॉ मटेरियल निकाल के ला रहे थे, उसको हम प्रेजेंट करके पता लगा रहे थे कि किस देश में कितने लोग बीमार हैं, कितने लोग वैक्सीनेटेड, मतलब कितने लोगों ने वैक्सीन भी ले चुकी है, कितने लोग डेथ कर चुके हैं, कितने लोग ठीक हो चुके हैं, यानी कि रिकवर्ड हो चुके हैं। तो ये पूरा का पूरा जो चार्ट प्रिपेयर हो रहा था वो पूरा हमारा बड़ा एग्जाम्पल किस चीज़ का है, बायो स्टैटिस्टिक्स का है। तो ये हमारा आज तक यूज़ होता है, आगे भी होता रहेगा और इसी चीज़ को हमें यहाँ अच्छे से पढ़ना और समझना है। तो अगर हम कंक्लूजन निकालें पूरी वीडियो का तो ये निकल के आता है कि जो हमारा ये Biostatistics है वो हमारी Pharmacy का एक डिफरेंस साइट है, जो उतना ही इंपॉर्टेंट है जितनी हमारी बाकी चीज़ें भी इंफॉर्मेशन इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इसके अंदर हम क्या कर रहे हैं, अपने डाटा को कलेक्ट कर रहे हैं और उस डाटा के जरिए हमारी जो हेल्थ सर्विसेज है उसको हम इंप्रूव कर रहे हैं, हम अपने आप को प्रिवेंट कर रहे हैं। यानी कि कोरोना के बारे में हमको पता लग जाता था, जैसे मान लो चंडीगढ़ से ज़्यादा है तो हम क्या बोलते थे कि चंडीगढ़ भाई हॉट स्पॉट है भाई उसका कोरोना का, तो वहाँ पर लोग जब भी जाओ अपना मास्क और प्रॉपर सैनिटाइज रखो। वो कैसे पता लगा, हमने इस इन्फॉर्मेशन से पता लगाया। तो ये इन्फॉर्मेशन हमको कैसे मिली, अपनी बायोस्टैटिक की मदद से मिली। तो इसीलिए ये Biostatistics हमारा काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट फील्ड हो जाता है और इसके इसीलिए ये सब्जेक्ट हमारा कंपलसरी भी है 8th sem में। तो वही अगर हम इसको टेक्निकल टर्म में समझे तो बायोस्टैटिक का एग्जांपल हो गया number of patient attending a hospital, number of causes, यानी कि किसकी वजह से कैसा हो रहा है, ये सारी बातें आ जाती हैं। अब इसको छोटा सा अगर हम और डिफाइन करें तो मेडिकल स्टैटिक्स आ जाता है, जिसमें हम क्या कर रहे हैं, जो भी हमारी इन्फॉर्मेशन है किसमें, डिजीज़ के बेस पे या एफिकेसी ऑफ वैक्सीन, ये सब चीज़ों के बारे में पता लगा रहे हैं। या अगर हेल्थ स्टडी के बारे में पता लगा रहे हैं तो ये पब्लिक हेल्थ इंपॉर्टेंस के बारे में हम पता लगा रहे हैं, यानी कि पूरी इन्फॉर्मेशन कलेक्ट कर रहे हैं। तो अगर हम ओवरऑल एप्लीकेशन एंड यूजेस के बारे में बात करें तो यहाँ पर क्या निकल के आती है कि हम नॉर्मल वैल्यूज़ को भी पता लगाते हैं इस बायोस्टैटिक्स से। अब ये क्या चीज़ है, तो जैसे एग्जांपल के लिए आपको देखा जाए कि हमने 100 लोग लिए, अब 100 लोगों की हम पल्स रेट चेक करें कि वो एक मिनट में वो कितने बार धड़क रही है, पल्स कितने बार है या ब्लड प्रेशर हमारा कितना है। तो इस बेस पर हम पता लगाते हैं कि जितना नॉर्मल, मतलब मान लो कि 80-90 लोगों का नॉर्मल आएगा, उसी को हम जो है नॉर्मल वैल्यू क्रिएट कर देते हैं। क्योंकि भाई ये सब चीज़ें हमने कैसे निकाली नॉर्मल, ऐसा तो नहीं है कि ऊपर से भगवान आके बता गए, हमने इसी तरह से इसको एनालाइज कर करके निकाला कि हमने हज़ारों लोगों पर ये टेस्ट किए, परफॉर्म किए, उसके बाद हमने एक एवरेज निकाला, सबकी वैल्यू निकाली कि कौन सी पल्स रेट की जो वैल्यू है वो नॉर्मल ज़्यादातर लोगों पर आ रही है और उन्हें कोई बीमारी भी नहीं है, मतलब वो नॉर्मल है। तो उसी को हमने एक स्टैंडर्ड वैल्यू बता दिया कि पल्स रेट हमारी इतनी होती है। अब चलो आप लोग कमेंट में बताओ कि हमारा नॉर्मल ब्लड प्रेशर कितना होता है और नॉर्मल पल्स रेट कितना होता है।
बाकी इसी के बेस पर हम पता लगाते हैं कि हमारी जो बड़ी सी पॉपुलेशन है कितने लोग नॉर्मल है, कितने लोग हेल्दी हैं। बाकी हम एफिकेसी, पोटेंसी, स्टैंडर्ड ये सारी बातें पता लगाते हैं। वैक्सीन के यूजफुलनेस को देखते हैं हम, भाई सर्वे करते हैं कि कितने लोगों को वैक्सीन मिल गई, कितने लोगों से उससे फ़ायदा मिला है, कितने लोग ठीक हुए, कितने लोग रिकवर हुए हैं, तो उन सब चीज़ों के बारे में पता लगाते हैं। बाकी और देखा जाए तो कोई भी जो डेथ हो रही है उसके पीछे कॉज क्या है वो हम एक डाटा मतलब रिकॉर्ड से पता लगाते हैं। कोई सिकनेस, कोई बीमार हो रहा है उसके पीछे कॉज क्या है। तो जो आप आज ईजिली पढ़ लेते हो ना कि भाई सिम्टम क्या है हमारे, मतलब सिम्टम्स क्या है, जैसे कोई भी बीमारी ले लो, अस्थमा के सिम्टम क्या होते हैं हमारे, कोरोना के वायरस सिम्टम क्या होते हैं, तो ये सब आपको ईजिली अभी पढ़ने को मिल जाता है। लेकिन इनके पीछे एक प्रॉपर रिसर्च की जाती है, प्रॉपर बहुत सारे लोगों का सर्वे किया जाता है, डेमो किया जाता है, तब ये चीज़ें हमारी फाइनलाइज की जाती हैं कि भाई इसके पीछे ये कॉज है, इसके पीछे ये रिस्क है। तो बहुत सारी मेहनत इस चीज़ों के पीछे होती है, इसी को हम बायोस्टैटिक्स बोलते हैं। बाकी risk and fall of particular कोई डिसीज़ है वो कितना ऊपर उठ रही है, कितना गिर रही है, तो ये सारी बातें हमारी बायोस्टैटिक्स के अंदर हम जो है अच्छे से समझ सकते हैं। तो I hope आपको ये बायोस्टैटिक की सारी कहानी समझ आ गई होगी, आपको ये अच्छे से सब क्लियर हो गया होगा। तो अब आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताओ। बहुत टाइम बाद ऐसी वीडियो बनाई है। बाकी बहुत जल्दी आपको हम फ्रीक्वेंसी डिस्ट्रीब्यूशन के ऊपर भी पूरा लेक्चर देने वाले हैं। बाकी अगर अब तक आपने इलेक्टिव सर्वे के बारे में नहीं बताया तो कमेंट करके तुरंत बताओ क्या कहते हैं, और बाकी इसकी डेफिनेशन भी कमेंट लिख के बताओ, देखते हैं कितने लोगों को ये पूरी कहानी समझ आई और कितने लोग इसकी डेफिनेशन जो है कमेंट्स में लिखकर बताते हैं। बाकी वैसे मैं बोलता नहीं हूँ, लेकिन अब मैं बोल रहा हूँ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करो, क्योंकि अब ये स्टार्टिंग हमारा हो रहा है और आपको रेगुलर वीडियो सारी मिलती रहेंगी और जो पुराना हमारा कुछ रहेगा उसको भी हम Cover करते रहेंगे। तो बस आज की वीडियो में इतना ही है। वीडियो को Like करो, शेयर करो दोस्तों, और बता दो कि 8th sem start हो चुका है और नोट्स आपको इसी तरह हैंड रिटन मिलते रहेंगे। बाकी चैनल को सब्सक्राइब करो। बाय बाय दोस्तों, जय हिंद दोस्तों, अपना और अपनी फैमिलीज का ख्याल रखिएगा। जय हिंद दोस्तों।